हलो दूस्तों अगर आप से पूछ जाए कि हमारी human body में कितनी bones पाई जाती हैं तो आपका answer 206 bones होगा क्योंकि आप बच्पन से ही पढ़ते चले आ रहे हो येकिन अगर आप से पूछ लिया जाए कि हमारी back part पर present vertebrick column पर कितनी bones पाई जाती हैं तो उस time आपका answer क्या होगा ज लेकिन आप ध्यान से इसको देखो कि ये 33 vertebrick column है और मैं आपको बता दूँ ये जो sacrum and cosecs होती हैं वो already fuse होकर के एक-एक bones का formation करती हैं इसलिए अगर आपको पूछा जाए कि bones कितनी होती हैं तो आपको 26 ही बतानी है लेकिन अगर column पूछा जाए तो 33 बताना है तो don't confuse guys ऐस इसे facts को सुने के लिए हमारे चैनल को subscribe करना मत बूलिए और तब तक के लिए मिलते हैं निव वीडियो के साथ जाहिन